Hello students, welcome to my channel. हमारे जो प्रॉब्लम्स होते हैं टेन, इलेवन, ट्वेल्व में, उनके लिए multiplication का trick आना ज़रूरी होता है, क्योंकि वो हमें हमारा जो टाइम होता है एग्जाम में वो बचाता है। इसलिए आज हम जानेंगे कि multiplication बाय trick कैसे करते हैं। ऐसे नॉर्मली बहुत टाइम लगता है, लॉग टेबल से भी लगता है। दूसरा ये से, इसमें हम ये देखेंगे अगले वीडियोस में कि स्क्वायर रूट कैसा निकाला जाता है बाय trick से, क्यूब रूट कैसा निकाला जाता है, और दूसरी बात ये क्यूब कैसे हम निकालेंगे, स्क्वायर कैसे करेंगे, और लॉग टेबल से भी हमें प्रॉब्लम कैसे सॉल्व कर सकते हैं ये भी हम जानेंगे। फिलहाल इस वीडियो में हम multiplication का देखते हैं। शुरू शुरू में हम क्या करेंगे, आपको प्रैक्टिस नहीं है इसलिए हम एक सिंपल एग्जांपल लेते हैं जिसमें मैंने जानबूझ के जीरो ऐड किया है। जैसे कि ये जो एक नंबर है, जैसे कि वन जीरो वन, ये एक थ्री डिजिट नंबर है। हम इसका multiplication करेंगे दूसरा थ्री डिजिट नंबर के साथ, जो कि मैंने लिया है टू फोर जीरो। अभी इसमें trick क्या करना है, हम क्या करेंगे, ये वीडियो के लिए हम एक एक trick आपको बताएंगे इसमें। जैसा कि जनरली क्या है कि हमने शुरू में ये तीन डिजिट्स जो है, जैसे कि मान लीजिए ये ए पोजीशन पे ये दो लोग हैं, बी पोजीशन पे ये दो लोग हैं और सी पोजीशन पे ये दो लोग हैं। तो अभी जनरली हम क्या कर सकते हैं कि हमारा पहला स्टेप्स क्या होगा, पहला स्टेप ये होगा कि सी पोजीशन में जो नंबर्स है, दो नंबर्स है वन एंड जीरो, इनका multiplication हम करेंगे। फिर हम क्या करेंगे सेकंड स्टेप में, और वो multiplication करके जो नंबर आएगा, जो सी पोजीशन में जो नंबर्स है उनका multiplication करने के बाद जो नंबर आएगा वो हम यहाँ ऐड करेंगे और ऐसा हम चलते जाएंगे। दूसरा स्टेप में हमारा रहेगा जो बी और सी में जो नंबर्स है उनका क्रॉस multiplication करेंगे। जैसा कि बी में ये जीरो है, सी में भी ये जीरो है, या इस पोजीशन पे जो भी नंबर होगा उनका multiplication करेंगे, यहाँ लिखेंगे। और सी में जो सी पोजीशन पे जो नंबर है वो और बी पोजीशन पे यहाँ नंबर है उसका क्रॉस multiplication करेंगे और वो यहाँ रहेंगे, लिखेंगे और उनका एडिशन करेंगे। और फिर वो जो कैरी अगर आया तो कैरी हम एक्स्ट्रा ऐड करेंगे आगे और फिर ये नंबर ऐसा लिखते जाएंगे। फिर हम क्या करेंगे, तीसरा स्टेप रहेगा ए और सी पोजीशन के जो नंबर्स है उनका क्रॉस multiplication, सी और ए के नंबर का क्रॉस multiplication और बी बी पोजीशन पे जो दोनों नंबर है उनका क्रॉस multiplication. फिर नेक्स्ट स्टेप रहेगा ये जो नंबर है इनका क्रॉस multiplication, जो कि ए पोजीशन पे है और इन नंबर से हम आगे जाएंगे। तो एक एक नंबर हम देखते जाते हैं। तो सबसे पहले हमारा पोजीशन बनता है सी का, तो हम यहां लिखेंगे one zero one multiply two four zero. तो पहला स्टेप आएगा वो रहेगा वन का multiplication होगा जीरो के साथ। तो जानबूझ के हमने ये जीरो लिया है, इसलिए हम आंसर लिखेंगे जो भी आया जीरो इंटू वन इज जीरो। फिर दूसरा स्टेप रहेगा वो ये रहेगा कि बी पोजीशन और सी पोजीशन के नंबर्स हम ध्यान में रखेंगे, जबकि जो बी पोजीशन है ये पोजीशन बी पोजीशन है और ये सी पोजीशन है, हम इनका क्रॉस multiplication करेंगे इस प्रकार से। तो जीरो इंटू जीरो वो बनेगा जीरो, और ये सी पोजीशन का वन और बी पोजीशन का फोर वो बनेगा फोर। तो फोर प्लस जीरो बनेगा फोर। तो हमने यहाँ ये जो फोर है हम इसके आगे हम यहाँ प्लेस कर देंगे, तो इस प्रकार से ये आ जाएगा। फिर हमारा नेक्स्ट स्टेप क्या रहेगा कि हम क्या करेंगे, तो अभी हम ये अलग पेज पे लिखते हैं क्योंकि ये फिर आपको कंफ्यूज हो जाएगा। तो इस प्रकार से हमने यहाँ दो स्टेप पूरा किया है। हमको तीन डिजिट, थ्री डिजिट नंबर है, इसलिए छह स्टेप पूरा करना है। इसमें से दो स्टेप्स हमने पूरा कर लिया है। अभी बचे हुए दो स्टेप में जो तीसरा नंबर का स्टेप है उसके लिए हम देखेंगे। ये देखिए हमारा नंबर था one zero one into two four zero, ये हमारा नंबर था। हमारा ये जो पोजीशन था ये ए पोजीशन था, ये बी था, ये सी था। ये दो पोजीशन पूरा करके हमने पाए हैं फोर जीरो। अभी हमारा तीसरा पॉइंट रहेगा, तीसरा ये रहेगा कि हम क्या करेंगे, ये जो तीन नंबर्स है, ये ये जो सभी नंबर्स इनका क्रॉस multiplication होगा। इसमें सी पोजीशन का नंबर और ए पोजीशन का नंबर, इनका इनमें देखिए ए का वन और सी का जीरो, ये क्रॉस multiplication होगा। जीरो इंटू वन क्या होगा, हम यहां लिखेंगे जीरो। दूसरा ए पोजीशन का दो और सी का वन, तो टू इंटू वन हम यहां लिखेंगे प्लस करके, वो आ जाएगा टू इंटू वन टू। और जो बचा हुआ है वो सी, उनका सीधा multiplication होगा, जो कि बी पोजीशन के दोनों बचे हैं तो उनका multiplication होगा। तो इस प्रकार से जीरो इंटू फोर जीरो इंटू फोर का multiplication होगा जीरो। तो हमने इस प्रकार से ये तीनों लोग हमें ऐड करना है। अगर इधर कैरी आता है तो हम इस कैरी को आगे के नंबर में ऐड करेंगे और यहाँ इधर का नंबर लिख देंगे। लेकिन यहाँ कैरी आता नहीं, जानबूझ के ऐसा हमने एग्जाम्पल लिया है जिसमें कैरी नहीं है। तो zero plus two plus zero is two, क्योंकि आपको ये इजी हो जाएगा अंडरस्टैंड होने के लिए। इस प्रकार से ये हमने लिखा नंबर टू, ये जो था यहाँ से हमने यहाँ टू हम लेके आए। इस प्रकार से हमने तीसरा स्टेप पूरा कर दिया। हमने आज अभी तक तीसरा स्टेप पूरा कर लिया है। अभी हमारा नेक्स्ट स्टेप होगा कि हम क्या करेंगे, जो अभी तक हमने ये लास्ट से हमने शुरू किया सी पोजीशन से वन इंटू जीरो, फिर हमने सेंट्रल पॉइंट जो नंबर थे उनसे क्रॉस कनेक्शन किया। अभी हमारे हमको क्या करना है, ये जो ए बी पोजीशन है इसका हम करेंगे। तो ए बी में हम देखिए, फिर से मैं यहां लिखता हूं one zero one into two four zero, ये है, और हमारा नंबर है ए बी सी पोजीशन पे। और हम क्या करेंगे, अभी ये लेफ्ट साइड का दो पोजीशन से ए एंड बी उनमें नंबर का multiplication करेंगे। जैसे कि ए में वन है और बी में फोर है, तो हम इनका क्रॉस multiplication करेंगे। वन इंटू फोर या फोर इंटू वन इज फोर, और दूसरा इनका क्रॉस multiplication करेंगे, टू इंटू जीरो इज जीरो। तो इस प्रकार से हमें हमने यहां तक आए थे, तो ये नंबर यहां फिर से हम लिखेंगे टू फोर जीरो, और अभी ये जो आया नंबर इसको हम ऐड करके जो फोर मिला वो फोर हम यहां लिख देंगे। अभी हमने जो स्टार्ट किया था सी पोजीशन से, सी के जो दोनों नंबर थे वन एंड जीरो, उनका multiplication किया था। अभी लास्ट स्टेप बाकी है, वो है ए का जो दोनों नंबर है उनका multiplication करना। तो वन इंटू टू, ये जो वन इंटू टू हम करेंगे तो वन इंटू टू मिलेगा टू, तो ये बन जाएगा यहाँ टू। तो आप अगर कैलकुलेशन करेंगे तो one zero one into two four zero is two four two four zero. इस प्रकार से हमने ये trick में जाना कि ये बहुत, आपको ये अगर प्रैक्टिस करेंगे आप तो आपको बहुत शॉर्ट समय में आप इसको प्रोड्यूस कर सकेंगे। अभी हम क्या करते हैं, दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं जो कि कैरी वाला एग्जाम्पल। अभी जो नंबर लेंगे हम वो जैसा कि ये देखिए फोर फाइव सिक्स, और दूसरा नंबर रहेगा सेवन एट नाइन।
ये जो थ्री डिजिट नंबर है इनके पोजीशंस रहेंगे, आपको मालूम है। ये ए रहेगा पहला रो का, ये पहला कॉलम ये रहेगा, दूसरा कॉलम बी रहेगा, तीसरा कॉलम सी रहेगा। अभी हमको स्टेप्स मालूम है। स्टेप पहली ये है कि जो पहला जो सी कॉलम है उसमें जो नंबर्स है उनका हम multiplication करेंगे। फिर दूसरा स्टेप रहेगा बी और सी के जो नंबर्स है उनके क्रॉस multiplication करेंगे। फिर तीसरा स्टेप रहेगा सभी नंबर्स का जो है वो multiplication करेंगे। जैसे कि देखिए ए और सी के नंबर से उनका तो क्रॉस multiplication होगा और बी में जो नंबर है, बी कॉलम में जो नंबर है उनका सीधा multiplication होगा। और फिर नेक्स्ट स्टेप रहेगा, अभी ये कॉलम भूल जाएगा, जैसा पहले हम ए कॉलम भूल गए थे वैसा हम सी कॉलम भूल जाएंगे और ये नंबर जो है ए और बी इनका क्रॉस multiplication होगा। जैसा कि ए का नंबर बी के कॉलम में जो है उनसे multiplication होगा, वैसे बी का ए से होगा। और फिर उसके नेक्स्ट स्टेप रहेगा, जैसा हमने शुरू में पहले में सी के दोनों नंबर्स का multiplication किया था वैसा लास्ट स्टेप जो रहेगा वो ए के दोनों नंबर का multiplication करना, इस प्रकार से। और फिर हम जो कैरी मिलेगा उसको नेक्स्ट नंबर में ऐड करते जाएंगे। इस प्रकार से ये प्रोसीजर होगा। तो सबसे पहले हम लेते हैं सी कॉलम में जो है उनका multiplication. तो उनके multiplication में देखिए nine into six, nine into six जो होगा वो होगा फिफ्टी फोर। और फिफ्टी फोर में हमने जो फोर है इसमें दो डिजिट मिले हमको, जो फोर है वो हम यहां लिखा, यहां लिखा, और इसमें जो एक नंबर मिला फाइव, ये रहेगा कैरी, ये फाइव रहेगा कैरी। तो यहाँ देखिए ये कैरी नंबर है। फिर हमारा नेक्स्ट स्टेप क्या रहेगा, जो बी एंड सी का क्रॉस multiplication, जैसा कि ये ऐसा फाइव का हम multiplication करेंगे नाइन के साथ, एट का करेंगे सिक्स के साथ। तो फाइव का जब हम multiplication किया नाइन के साथ तो हमें नंबर मिला फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव नंबर मिला। और एट का सिक्स के साथ multiplication किया तो फोर्टी एट मिला। और हमें कैरी भी ऐड करना है, तो कैरी ये फाइव है, जो कैरी है वो है फाइव, तो हम कैरी इधर ऐड कर देंगे, यहां ऐड कर दिया। तो क्या हुआ देखिए, ये फाइव भी ऐड कर दिया हमने। तो इस प्रकार से ये फाइव ऐड करने के कारण हमें मिला फाइव, ये five plus five ten plus eight eighteen, carry one, one plus four plus four that is nine. इसमें भी हमें एक कैरी मिला और ये राइट साइड में एक नंबर मिला। तो हम क्या करेंगे, हमारा प्रोसीजर है, हम राइट साइड में जो नंबर मिलता है उसको हम यहाँ लिखते हैं जो कि एट है, और कैरी जो है वो अगला multiplication में हम ऐड करते हैं, जो कि ये अभी बन गया कैरी, ये है सी यानी कैरी।
अभी ये स्टेप्स टू हुआ, ये पहला स्टेप ये था सिक्स इंटू नाइन, दूसरा ये बी एंड सी के लोगों का multiplication. और अभी नेक्स्ट पॉइंट में क्या होगा कि हम क्या करेंगे, ये ए और सी और सी के ये जो नंबर्स है इनका क्रॉस multiplication करेंगे और जो सेंट्रल कॉलम है बी उनके कॉलम में जो नंबर है उनका सीधा multiplication करेंगे। तो ये देखिए हमारा ये नंबर था फोर फाइव सिक्स और दूसरा मल्टीप्लाई कर रहे थे हम बाय सेवन एट नाइन। कॉलम हमारे है ए में ये, बी में, सी में। हमने आ, कुछ पार्ट हमने टू स्टेप्स ले लिया है, अभी हम नेक्स्ट स्टेप ले रहे हैं। तो जो हमारा नंबर था वो आ चुका था फोर एंड एट, जैसा कि हमने क्या किया था वो आपने देखा। अभी हमें क्या करना है थर्ड स्टेप में, देखिए जो ए एंड सी है, ए एंड सी में जो नंबर्स है उनका क्रॉस multiplication करेंगे और बी के जो नंबर्स है उनका सीधा multiplication करेंगे। तो देखिए ए पहला नंबर जो है ए इंटू सी का यहाँ लिखेंगे, दूसरा नंबर है ए इंटू सी का यहाँ लिखेंगे। जैसा कि ए में फोर है, बी सी में नाइन है, तो फोर इंटू नाइन ये बन गया थर्टी सिक्स, और सेवन जो है ए में और सिक्स सी में, तो ये सेवन इंटू सिक्स या सिक्स इंटू सेवन ये बन गया फोर्टी टू। और तीसरा न आएगा बी वाला, B into B, B into B, इस प्रकार से बी इंटू बी क्या है five into eight, five into eight हो गया फोर्टी। और फिर इनमें और एक चौथा ऐड होगा जो कि होगा कैरी, जो कि इस नंबर का कैरी होगा। तो ये जो कैरी है वो नाइन है, तो इधर हमने लिख लिया कैरी नाइन जो कि नाइन्टी एट से मिला था, एट हमने यहाँ लिखा, और जो कैरी जो नाइन है वो हम क्या करेंगे, वो ऐड करेंगे यहाँ। तो वो ऐड होने के बाद हमें क्या मिलेगा, ये सभी का सम करेंगे, एडिशन करेंगे तो क्या होगा, देखिए nine plus two eleven plus six seventeen, carry one, one plus four five plus four nine plus three, plus three क्या होगा ट्वेल्व, तो वन ट्वेंटी सेवन ये हमें नंबर मिला। इस प्रकार से देखिए हमने A into C four into nine thirty six, second number जो ए एंड सी का है सेवन इंटू सिक्स फोर्टी टू, और फिर बी इंटू बी यानी बी का जो पूरा कॉलम है उसमें फाइव इंटू एट नंबर्स है तो फोर्टी, और ये जो कैरी हमें लास्ट इस multiplication मिला था जिसका राइट नंबर हमने यहाँ लिखा था, और जो कैरी है हम यहाँ लिखा और इन सब का एडिशन किया, जो 127 नंबर आया उसका सेवन जो है अभी हम यहाँ लिखने जा रहे हैं इस प्रकार से। और फिर हमारे पास अनादर कैरी मिला, ये एक और कैरी मिला, ये कैरी का यूज हम अगले जो multiplication होगा उसमें करेंगे।
तो हम फिर से लिख लेते हैं हमारे numbers A B C column में, और ये देखिए नंबर्स है हमारे 4 5 6 7 8 9। हम आ चुके थे, जो नंबर्स था हमारा वो आ चुके थे हम यहाँ पे 7 8 4, 7 8 4। और अभी हमारा स्टेप रहेगा कि हम क्या करेंगे। अभी हमने सबसे पहले इस कॉलम को एक्सक्लूड किया था शुरू में, और ये जैसा बी एंड सी का लिया था और फिर बी एंड सी का लिया था, उस प्रकार से अभी हम ए एंड बी का multiplication करेंगे। ए के कॉलम में जो नंबर है उनका बी के कॉलम के नंबर के साथ multiplication होगा, और इस प्रकार से हम यहाँ फिर से लिखेंगे। तो देखिए यहाँ क्या होता है, तो वी आ, हम क्या करेंगे, ए एंड बी इसका फर्स्ट नंबर जो है वो आएगा, first column A four, B का एट, वो होगा thirty two, four into eight thirty two. A column B column second number ये रहेगा सेवन इंटू फाइव, वो होगा थर्टी टू, थर्टी फाइव, ये थर्टी टू, इसके बाद thirty five, seven into five thirty five. और फिर हमारे पास अभी तीसरा जो है वो है कैरी, तीसरा जो है वो कैरी, वो हमें मिला था लास्ट इसमें, वो है ट्वेल्व। तो ये जो ट्वेल्व है वो हम यहाँ कैरी जो है वो ऐड करेंगे, कैरी वो है ट्वेल्व। तो ये तीनों का हम अभी समेशन करेंगे। तो ये तीनों का समेशन क्या मिलता है देखिए, two five seven plus two nine, then one plus three four plus three seven. इस प्रकार से एक और नंबर हमको मिल गया। इसमें एक राइट एक्सट्रीम का नंबर है, वो हम लिखेंगे यहाँ। तो ये हमने नंबर लिख दिया नाइन यहाँ। और फिर हमें एक और कैरी मिल गया जो कि है सेवन, वो हम नेक्स्ट multiplication में ऐड करेंगे। तो इस प्रकार से ये हो गया हमारा नंबर। अभी नेक्स्ट multiplication में हम क्या करेंगे, हमारे पास लास्ट स्टेप है, जैसा हमने शुरुआत की थी सी के दोनों नंबर्स का, इस प्रकार से नेक्स्ट इसमें हम क्या करेंगे, ए के दोनों नंबर जो है वो हम मल्टीप्लाई करेंगे। जैसा कि ए के नंबर कौन है, four and seven, four and seven क्या आया, तो ये आया ट्वेंटी एट। और फिर हम कैरी, कैरी क्या है सेवन, तो ये है seven, seven plus eight fifteen, And this one is carry, so two plus one thirty five. तो ये जो नंबर है अभी हमारा पूरा हुआ, ये जो है नंबर का multiplication पूरा हुआ। तो हम क्या करेंगे, अभी हम ये 35 नंबर यहाँ लिख देंगे। इस प्रकार से ये हमारा आंसर तक हम पहुंच चुके हैं। तो इस प्रकार से आप ये सभी स्टेप्स जो है ये करके आप ये प्रैक्टिस करेंगे तो एक सेकंडों में आप इस आंसर को ला सकते हैं। ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो मेरा चैनल आप लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। और आगे और वीडियो मैं लाने वाला हूं जिसमें बहुत से trick होंगे, जैसे कि स्क्वायर रूट कैसे निकालते हैं, क्यूब रूट कैसे निकालते हैं, शॉर्टकट शॉर्टकट में trick के द्वारा, और लॉगरिथम कैसे आप सॉल्व करेंगे। इस प्रकार से ये सभी जिनका केमिस्ट्री प्रॉब्लम, साइंस के प्रॉब्लम इनमें और मैथ के प्रॉब्लम में बहुत ज़रूरी होता है, वो सब आपका टाइम बचाएगा। इसलिए मेरे वीडियो देखते रहिए और मेरा चैनल सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।